इन्हें देखिए, ये है एलोन मस्क की बेटी जिनकी उम्र 20 साल है। दो साल पहले ये 18 साल की हुई थी, तब इन्होंने कोर्ट में प्रेडिक्शन डाल दी थी और कहा, मैं अपने पिता से किसी भी तरह का रिलेशन नहीं रखना चाहती। बहुत से अमीर लोग, सेलिब्रिटीज़ की ज़िंदगियाँ इतनी ही मिजरेबल होती है दोस्तों। पैसों से आप घर खरीद सकते हो, लेकिन परिवार नहीं। 49 परसेंट बिलियनियर्स की शादी का अंजाम होता है तलाक। असल में आपको कुछ खरीदना है तो खरीदे सेल्फ इमेज, लेकिन उसे पैसों से नहीं खरीदा जा सकता। मरते वक्त एक भी इंसान ने ये अफसोस नहीं जताया कि काश उन्होंने ज़्यादा पैसे कमाए होते। इससे आपको पता चल जाना चाहिए कि पैसों की असली वर्थ क्या है। नमस्ते दोस्तों, पैसों के बारे में अक्सर कहा जाता है, पैसा आपको बिस्तर खरीद कर दे सकता है, लेकिन नींद नहीं। पैसा आपको घड़ी खरीद कर दे सकता है, पर समय नहीं। पैसों से आप अच्छा खाना खरीद सकते हैं, लेकिन खाने की ख्वाहिश नहीं। हम अपने आसपास ऐसे कितने लोगों को देखते हैं जो महँगे कपड़े नहीं पहनते, फाइव स्टार होटल में खाना नहीं खाते, ज़्यादा पैसे नहीं कमाते, लेकिन फिर भी वह अपनी ज़िंदगी में खुश हैं और वो सेटिस्फाइड हैं। लेकिन इसके दूसरे साइड कितने सारे अमीर करोड़पति लोग हैं जो खुश नहीं हैं अपनी ज़िंदगियों में। एग्जाम्पल के तौर पर दुनिया के सबसे अमीर एलोन मस्क 2017 में उन्होंने एक ट्वीट किया था, the reality is great high terrible lows and unrelenting stress, don't think people want to hear about the last two. सच्चाई यही है कि कभी ऊँची उड़ान, कभी गहरी खाई, तो कभी बहुत अधिक तनाव। ये है इलोन मस्क की बेटी, आज ये 20 साल की हैं, करीब दो साल पहले।
जैसे ही ये 18 की हुई, इन्होंने अपने पिता से रिश्ता ही तोड़ लिया था। अगर पैसा हर एक खुशी खरीद सकता है तो एलोन मस्क के पास तो पैसों की कोई कमी ही नहीं थी, लेकिन फिर भी ये बेटी अपने पिता से किस हद तक नाखुश हो गई। एलोन मस्क भी बहुत दुखी थे, आखिर मेरी बेटी मुझसे रिश्ता ही नहीं रखना चाहती थी, क्यों?
2008 में एलोन मस्क का अपनी पत्नी जस्टिन विल्सन से तलाक हो गया था। दोबारा शादी की इन्होंने इंग्लिश एक्टर से, उनसे भी शादी के दो साल बाद डाइवोर्स हो गया। फिर कैनेडियन म्यूजिशियन के साथ तीन साल रिलेशन तक चला, लेकिन वहाँ भी सब सेपरेशन हो गया। पिछले साल एक रिपोर्ट के मुताबिक अब भी इलोन मस्क अकेले ही हैं। वो एक लौते बिलियनियर्स नहीं हैं जो डाइवोर्सी हैं। अमेरिका ने सभी बिलियनियर्स की स्टडी की और पाया कि 49 परसेंट बिलियनियर्स की शादी का अंजाम होता है तलाक, यानी कि हर दूसरा बिलियनियर्स डाइवोर्सी है।
तो बात ये समझ आई कि इतना पैसा होने के बाद इन लोगों का कैसे तलाक हो जाता है। यह सब देखकर फिर से ये बात याद आ जाती है कि पैसों से आप घर ही खरीद सकते हैं, लेकिन परिवार नहीं। इतने अमीर होने के बाद भी दो भाई आपस में लड़ रहे होते हैं किस चीज़ पर, पैसों के नाम पर। पहले से अरबों रुपए हैं पर उससे भी वह खुश नहीं है, लेकिन और चाहिए और चाहिए।
लिक्वर बैरोन और वेव सिनेमा के मालिक पॉन्टी चड्ढा और उनके भाई ने एक दूसरे को आपसी फायरिंग में मार दिया था। अंबानी भाइयों की लड़ाई के बारे में तो आपने सुना ही होगा, कितने सालों तक दोनों के कोर्ट केस चलते रहे। दोनों भाइयों ने पब्लिक में एक दोनों के खिलाफ स्टेटमेंट दिए। बात इस कदर बिगड़ गई थी कि 2009 में उस समय के फाइनेंस मिनिस्टर प्रणब मुखर्जी को रिक्वेस्ट करनी पड़ी कि तुम लोगों का कॉरपोरेट डिस्प्यूट पूरे देश के लिए मनोरंजन बन गया है, उसे प्राइवेटली ही सुलझाओ। इसका असर मार्केट्स पर पड़ रहा है, सोशल मीडिया पर और हमारे समाज में कई सारे ऐसे लोग हैं जो इन अरबपतियों को इंस्पिरेशन की तरह देखते हैं, रोल मॉडल की तरह देखते हैं और इनके जैसा बनना चाहते हैं। लेकिन आज से तीन साल पहले एलोन मस्क से पूछा गया कि इनके जैसा कैसे बना जा सकता है। इन्होंने सवाल उठाया कि कोई इनके जैसा क्यों बनना चाहेगा, ये खुद भी अपना जैसा नहीं बनना चाहेंगे। बहुत से अमीरों की सेलिब्रिटीज़ की दुनिया मिजरेबल है दोस्तों।
2021 में एक आर्टिकल शेयर किया गया, ये एक टीवी शोज़ को प्रेफरेंस कर रहा था, लेकिन यहाँ पर इनका कहना है ज़्यादातर बिलियनियर्स जिनके साथ इन्होंने काम किया है वो शेम, गिल्ट और फियर से स्ट्रगल करते हैं। उन्हें ट्रस्ट इशू होते हैं, वो हर किसी को शक, शक की नज़र से देखते हैं, जिसकी वजह से उनकी जिन, खुद की ज़िंदगी और स्ट्रेसफुल और मिजरेबल बन जाती है। कुछ सेलिब्रिटीज़ इतने डिप्रेस हो जाते हैं कि वो आत्महत्या तक कर बैठते हैं। अब प्रत्यूषा बनर्जी जो एक फेम बनी घर घर में बालिका वधू टीवी सीरियल से, एक दिन हमें अचानक से पता चला कि ये अब इस दुनिया में नहीं रही और इन्होंने सुसाइड कर लिया। वो टाइम था 2016 का। हॉलीवुड एक्टर रॉबिन विलियम्स एक कॉमेडियन थे, लोगों को हंसाने का काम करते थे, लेकिन उनके हंसते हुए चेहरे के पीछे दुख और निराशा छुपी थी। 2014 में भी इन्होंने अपने आप को ख़त्म कर लिया था। कुर्ट कोबेन सिंगर, 27 साल की उम्र में इन्होंने आत्महत्या कर ली थी जब ये अपने कैरियर के टॉप पर थे। इनमें से किसी भी इंसान के पास पैसों की कमी नहीं थी, लेकिन वह पैसा इन्हें खुशी नहीं दे सका। कुछ और भी नाम हैं जो ज़्यादा लकी रहे हैं डिप्रेशन से बच के निकलने में। पिछले साल मार्च के महीने में कपिल शर्मा ने Reveal किया वो डिप्रेस थे, आत्महत्या का ख्याल आता था। अपनी फिल्म जोगेटो को प्रमोट करते वक्त उन्होंने बताया कि डिप्रेशन फेज से कैसे सीखे हैं छोटी सी छोटी चीज़ से चीज़ों में एंजॉय करना। इसके अलावा कई ऐसे भी लोग हैं जो अपनी लाइफ में डिप्रेस ज़रूर ना हों अपनी ज़िंदगी से, लेकिन उनके एक्शन को देखकर लगता है कि वो डिससेटिस्फाइड ज़रूर हैं अपनी लाइफ से। ऐसे फिल्म एक्टर जिनकी फिल्मों ने हज़ारों करोड़ों रुपए कमाए हैं, लेकिन फिर भी और पैसों की भूख मिटाने के लिए वो गुटखा पान मसाले की ऐड कर रहे हैं। shahrukh_khan, akshaykumar, ajaydevgan, Ranveer Singh, amitabhbachchan, virendarsehwag, यहाँ तक कि sunil gavaskar, इनमें से कोई भी इंसान सोच के देखो इनमें कितनी भूख है पैसों की। अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की सेंस, अपनी कॉन्शियस को ख़त्म करने को तैयार हो जाते हैं और पैसे कमाने के लिए मतलब हज़ारों करोड़ों रुपए भी इन्हें सेटिस्फेक्शन नहीं दे सके, तो क्या ये 10-20 करोड़ रुपए जो
पान मसाले के ऐड करके कमाए, इससे इन्हें सेटिस्फेक्शन मिलेगी? मुझे तो बिल्कुल नहीं लगता कि मिलेगी। इसलिए ज़रूरी है दोस्तों, अपनी लाइफ में अपनी हैप्पीनेस और सेटिस्फेक्शन को ज़्यादा प्रायोरिटी देना चाहिए पैसों के बजाय। मान लिया अमीर लोग इतने दुखी हैं, अपनी लाइफ से डिप्रेस्ड हैं, लेकिन गरीब लोगों के साथ भी ऐसा ही होता है। बहुत से गरीब लोग भी तो आत्महत्या करते हैं, वो भी डिप्रेशन से सफ़र करते हैं। बहुत से गरीब परिवारों में भी डिस्प्यूट्स हैं। मैं ये नहीं कह रही कि गरीब लोग ज़्यादा खुश रहते हैं अपनी ज़िंदगी में। मैं आपको ये बताने जा रही हूँ कि अमीर लोग ज़्यादा खुश हों, ज़्यादा सेटिस्फाई हों गरीब लोग के कंपैरिजन में, ऐसा नहीं है। तो इससे यही पता चलता है कि आप पैसों से अपना सुकून और परिवार नहीं खरीद सकते। यह सोच के देखो दोस्तों, क्या मरते वक्त आप अफसोस जताओगे कि काश मैंने वह मर्सिडीज़ की गाड़ी खरीद ली होती या घड़ी और महंगे महंगे कपड़े? नहीं ना। इसलिए असली खुशी कहीं और छुपी है, जिसे करने में आपको खुशी मिले। मैं ये नहीं कहती कि आप अपना एम पैसा कमाने को छोड़ दें, पर इतना भी पैसों के पीछे मत भाग जाना कि परिवार ही पीछे छूट जाए। कैसी लगी आपको ये वीडियो?